Hello everyone and most welcome to our channel extra learning. आज के इस वीडियो में हम लोग बीएड के प्रीवियस ईयर के question paper को देखेंगे। 2021 का question paper है ये। 2019-21 के सेशन वाले बच्चों का ये एग्ज़ाम का question paper है फर्स्ट ईयर का, यानी कि 19-21 के बच्चों का फर्स्ट ईयर का एग्ज़ाम 20 में होना चाहिए था, लेकिन 2020 में नहीं होकर के कोरोना की वजह से वो लेट हुआ था, 2021 में हुआ था, उसी का question paper है। कोर्स 3 यानी कि टीचिंग एंड लर्निंग का ये एग्ज़ाम टोटल 3 घंटे का हुआ था और फुल मार्क्स 80 मार्क्स था। मतलब अगर सारा क्वेश्चन आप बनाते तो 75, 76, 77 इस टाइप का मार्क्स आपका आ सकता था। और इसमें पासिंग मार्क्स 36 मार्क्स था, यानी कि अगर आप इस पेपर के question paper को देख करके 36 मार्क्स ले आएंगे तो आप पास कर जाएंगे इसमें। तो आइए बिना देर किए पेपर को देखना स्टार्ट करते हैं। इस question paper में 3 सेक्शन है, section A, section B, section C. Section A 40 marks का है, सेक्शन बी 20 मार्क्स का है, सेक्शन सी भी 20 मार्क्स का है। सेक्शन ए में टोटल 4 क्वेश्चंस दिए हैं और चारों क्वेश्चन का आंसर लिखना है। एक क्वेश्चन का आंसर अगर आप लिखेंगे तो ये 10 मार्क्स का है, यानी कि काफ़ी बड़े बड़े आंसर्स लिखने हैं। क्वेश्चन 1 है, describe the analysis procedure of teaching behaviour of teacher in classroom teaching. इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि जब क्लास में कोई भी टीचर पढ़ाते हैं तो उनके पढ़ाने के बिहेवियर के एनालिसिस करने का प्रोसेस क्या होगा उसको समझाना है। मतलब एक टीचर क्लास में पढ़ा रहे होंगे तो पढ़ाने का उनका जो भी बिहेवियर होगा उसको हम लोग किस तरीके से एनालिसिस करेंगे, विश्लेषण उसका कैसे करेंगे, कैसे एक तरीके से जज करेंगे सही है गलत है क्या है, वो सब चीज़ लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर 2 है, what is insight theory of learning, यानी कि सूझ का जो सिद्धांत होता है वो क्या होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं अंतर्दृष्टि का सिद्धांत, ये क्या होता है और इसका यूज़ भी बताना है कि एजुकेशन में इसका क्या यूज़ है। तो इनसाइट थ्योरी के बारे में हम लोग पढ़े थे कि ये इनसाइट थ्योरी जो सूझ का सिद्धांत दिए थे कोहलर, तो इस सिद्धांत में वो ये बताए थे कि हम लोग अगर किसी काम को करने के लिए करने से पहले बैठ जाते हैं और सोचते हैं वो काम कैसे करना है, तो अचानक से ऐसा एक टाइम आएगा, एक ऐसा सिचुएशन आएगा जिस टाइम अचानक से हमको सूझ आ जाएगा, है ना, इंसाइट हो जाएगा कि वो काम का सॉल्यूशन क्या होगा या उस काम को कैसे करेंगे। तो यही इनसाइट थ्योरी है। इस एक्सपेरिमेंट को करने के लिए वो एक चिंपैंजी पे एक्सपेरिमेंट किए थे। ये पूरा एक्सपेरिमेंट किया था, इसी वीडियो में आगे के क्वेश्चंस में हम लोग समझ लेंगे उसको। तो आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर 3 है, what are the principles of motivation, explain. मतलब मोटिवेशन जो है उसका सिद्धांत क्या है, मोटिवेशन के प्रिंसिपल्स क्या हैं, उसको पूरे प्रिंसिपल्स को लिख देना है बिल्कुल लाइन से अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, explain the factors affecting learning. मतलब कि अगर अधिगम हो रहा है, है ना, लर्निंग हो रहा है, तो कौन कौन सा चीज़ है जो उसको अफेक्ट करेगा, असर डालेगा उस पर। मतलब आसपास का इन्वायरमेंट असर डाल सकता है, है ना, सराउंडिंग कैसा है, नॉइज़ है नहीं है, ये सब चीज़ें, जो भी चीज़ें लर्निंग को अफेक्ट करेगी उसको यहाँ पे लिख देना है। तो यहाँ पे सेक्शन ए का चारों क्वेश्चन हो गया, ये चारों क्वेश्चन बनाना था और काफ़ी बड़े बड़े आंसर्स लिखने थे इसके, क्योंकि एक आंसर 10 मार्क्स का है। अब आते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे। सेक्शन बी, इसमें 4 क्वेश्चंस हैं, चारों क्वेश्चन को बनाना है, कोई भी ऑप्शन नहीं है, और एक आंसर अगर हम लोग लिखेंगे तो 5 मार्क्स का हो। क्वेश्चन 1 क्या है, give the need of professional growth of teacher. मतलब एक टीचर का प्रोफेशनल ग्रोथ करना है, है ना, एक टीचर है पढ़ा रहे हैं, लेकिन उनके पढ़ाने के तरीके को और अच्छा बनाना है, प्रोफेशनल उनका ग्रोथ करना है, तो इसके लिए क्या क्या चीज़ ज़रूरत होगी, क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत होगी एक टीचर के प्रोफेशनल ग्रोथ को करने के लिए। ट्रेनिंग का ज़रूरत होगा, है ना, कुछ चीज़ों की ज़रूरत होगी, कुछ सर्टिफिकेट्स वगैरह का, सेमिनार वेबिनार, ये सब का ज़रूरत होगा, ताकि अप टू डेट हो सके टीचर। और टीचर अप टू डेट होगा तो क्या होगा, प्रोफेशनल ग्रोथ होगा। तो वही सब यहाँ पे लिख देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 2, clarify the role of teacher in teaching process. मतलब पढ़ाने के प्रोसेस में टीचर का क्या रोल होता है, टीचर के रोल को लिखना है टीचिंग प्रोसेस में। टीचर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। टीचर जो है वो पढ़ाते हैं तो स्टूडेंट सेंटर्ड होके पढ़ाना चाहिए उन लोगों को। टीचर का जो भी रोल है पढ़ाते टाइम वो ये है कि पार्शियल बिहेवियर नहीं करना चाहिए, है ना, डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना चाहिए कास्ट रिलीजन इन सबको लेके। तो टीचर का बहुत रोल होता है टीचिंग प्रोसेस में, बहुत इंपॉर्टेंट, वही लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर 3 है define learning, explain the concept of transfer of learning. मतलब लर्निंग क्या होता है ये बताना है।
लर्निंग एक कॉन्टीन्यूअस प्रोसेस है, हमेशा चलते रहता है, है ना, सीखने के लिए कोई एज नहीं है, ये सारा चीज़ इसमें लिखेंगे। उसके बाद लर्निंग नेगेटिव हो सकता है कि नहीं, पॉजिटिव हो सकता है कि नहीं, है ना, ये सब चीज़ लिखेंगे। लर्निंग को लेकर के बहुत सारे डेफिनेशंस हैं, वो भी सारा लिख सकते हैं इसमें। लर्निंग का कैरेक्टरिस्टिक्स भी है, प्रिंसिपल्स भी है, वो सब भी लिख देंगे। लर्निंग को डिफाइन करना है तो सब कुछ लिख देंगे। उसके बाद है कि ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग क्या होता है। ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग क्या होता है, मतलब कि अपने पुराने लर्निंग में हम लोग कुछ नया चीज़ ऐड करके नया लर्निंग कर लेते हैं। लर्निंग का ट्रांसफ़र हो गया, एक तरीके से एडिशन हो गया। तो ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग कौन दिए थे, इसका कॉन्सेप्ट क्या है, ये सब चीज़ क्या है, वो सब यहाँ लिखेंगे। इसका पूरा एक नोट्स होता है, ठीक है, मतलब एक बहुत लंबा प्रोसेस है, काफ़ी चीज़ इसमें लिखा जाता है।
क्वेश्चन नंबर 4 है how will you motivate children in classroom. मतलब क्लास में बच्चे को मोटिवेट करना है तो क्या करना होगा मोटिवेट करने के लिए? उसको प्राइज़ देना होगा या फिर उसको इनकरेज करना होगा कि हाँ बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, अच्छे बोल रहे हो, और बोलो और बोलो, ऐसे मतलब कैसे मोटिवेट करना होगा उसको, वो लिखेंगे यहाँ पे। सेक्शन बी तो यहाँ पे ख़त्म हो गया। अब है सेक्शन सी। सेक्शन सी में 10 क्वेश्चन है, 10 क्वेश्चन बनाना है और एक क्वेश्चन 2-2 मार्क्स का रहेगा, मतलब सेक्शन सी जो है वो 20 मार्क्स का है। सारे क्वेश्चंस इसमें टिक मार्क वाले हैं, 4 ऑप्शन है, एक टिक कर देना है जो सही होगा। इस वीडियो को आगे देखने से पहले पहले मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोगों को बता देती हूँ कि वीडियोस पे 500 800 व्यूज़ चले जाते हैं, लेकिन लाइक्स कितना रहता है? 18-20। ऐसा क्यों? जब आप लोग इतना व्यूज़ दे रहे हो, 500 लोग या 1000 लोग इसको देख रहे हो, तो 1000 लाइक्स भी तो होना चाहिए ना। ये वीडियो आपके लिए अगर यूज़फुल है, थोड़ा भी यूज़फुल है, तो फिर आप लोग लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, कमेंट करके बताइए, अगर कोई कमी है तो वो भी बताइए। आप लोगों के लाइक करने से और कमेंट करने से ऐसा पता चलता है कि ऐसे टाइप के वीडियोस और बनाने हैं कि नहीं, या फिर इसमें और क्या करना है जैसे आप लोगों को पसंद आएगा। तो आप लोग प्लीज़ सपोर्ट कीजिए और बताइए। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि who has given insight theory of learning, मतलब इनसाइट थ्योरी ऑफ लर्निंग कौन दिया था? पैवलॉव, थॉर्नडाइक, कोहलर या स्किनर? इसका आंसर होगा कोहलर। इनसाइट थ्योरी के बारे में हम लोग पहले भी पढ़े हैं, इसी वीडियो में मैंने बताया है कि इनसाइट थ्योरी वोल्फगैंग कोहलर दिए हैं। इसमें एक एक्सपेरिमेंट वो किए थे, ठीक है, 2 पार्ट में एक्सपेरिमेंट था। पहले क्या किए थे कि एक चिंपैंजी था, उस चिंपैंजी का नाम था सुल्तान। उस चिंपैंजी को वो रख दिए थे एक, क्या बोलेंगे, एक कमरे में रख दिए थे। उसके बाद फिर वहाँ पे सीलिंग से कुछ मतलब फ्रूट्स टांग दिए थे, बनानाज वगैरह टांग दिए थे। उसके बाद फिर उस कमरे में कुछ डब्बे थे जिसके ऊपर एक के ऊपर एक चढ़ के वो चिंपैंजी उस बनाना तक पहुंच जाएगा, और कुछ स्टिक्स भी था। स्टिक ऐसा था कि एक के ऊपर एक वो जोड़ देगा स्टिक को, मतलब अंदर वो चला जाएगा स्टिक ताकि वो लंबा हो जाएगा, और साइड में हुक वाला भी था ताकि वो बनाना को खींच लेगा। तो वो चिंपैंजी काफ़ी देर तक कूदता है कूदता है, बनाना तक नहीं पहुंच पाता है। फिर उसकी नज़र जाती है उस बॉक्स पे, और उसके बाद नज़र जाती है उसकी उस बम्बू पे, बॉक्स पे जाती है तो बॉक्स को लाता है, फिर वो चढ़ता है उसके ऊपर, फिर भी नहीं पहुंच पाता है बनानाज तक। तब क्या करता है तो उस स्टिक को भी लेके आता है, फिर स्टिक की मदद से वो आसानी से फिर बनानाज ले लेता है। इस थ्योरी से कोहलर ये बताते हैं कि उस चिंपैंजी के पास एक प्रॉब्लम था, प्रॉब्लम ये था कि उसको उस बनाना तक पहुंचना था। उसके बाद फिर वो पूरे सिचुएशन को बहुत अच्छे तरीके से देखता है कि कैसे पहुंच सकता है, यहाँ पे क्या-क्या चीज़ अवेलेबल है। उसको मिलता है कि स्टिक्स हैं यहाँ पे और यहाँ पे कुछ बॉक्सेस हैं। तो वो चिंपैंजी को इनसाइट आता है, मतलब अंदर से सूझ आता है, है ना, थोड़ा सा दिमाग आ जाता है अचानक से, बिल्कुल बत्ती जल जाता है।
और वो क्या करता है, तो उन चीज़ों का इस्तेमाल करके अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेता है। यही एक्सपेरिमेंट वो दूसरे केस में एक और बार किए हैं। इस बार क्या किए हैं, चिंपैंजी को कमरे के अंदर बंद कर दिए हैं, मतलब पिंजरा टाइप का जैसे कि जेल में होता है, और चिंपैंजी उसके अंदर है और बाहर एक टोकरी में, बास्केट में रखा हुआ है फ्रूट्स, है ना, केला वगैरह रखा हुआ है। उस चिंपैंजी को अंदर बहुत सारे छोटे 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 बड़े स्टिक्स दिए रहते हैं, और ऐसे स्टिक्स दिए रहते हैं कि एक के अंदर एक वो चला जाएगा और मतलब वो लंबा हो जाएगा स्टिक अगर देखा जाए तो। तो चिंपैंजी कोशिश करता है, बनाना नहीं ले पाता है, फिर एक स्टिक उठाता है, उसकी मदद से खींचने की कोशिश करता है, नहीं पहुंच पाता है। दो स्टिक लेता है, एक के अंदर एक स्टिक को डाल लेता है, स्टिक लंबा हो जाता है, फिर वो कोशिश करता है तो फिर वो मतलब इस तरीके से पहुंच जाता है बास्केट तक और बनानाज ले लेता है। तो इस तरीके से भी वो यही बताए हैं। तो कोहलर के इनसाइट थ्योरी में ऐसा ही कुछ है। थ्योरी का डीमेरिट्स भी बहुत सारा है और मेरिट्स भी बहुत सारा है। जैसे देखिए, कमी ये है कि इनसाइट थ्योरी की मदद से हम लोग छोटे बच्चे को नहीं पढ़ा सकते हैं। अगर कोई छोटा बच्चा होगा, उसको मैथ का कोई प्रॉब्लम हम दिए हैं, अब वो कितना भी बैठ के सोचता रहेगा उसको उसका सॉल्यूशन नहीं पता चलेगा। चुपचाप बैठ के सोचते रहना है। कोहलर के हिसाब से कोई प्रॉब्लम है तो सोचते रहना है, अचानक से आपको आ जाएगा आंसर और आप कर लीजिएगा। तो ऐसा तो होता नहीं है। दूसरा कमी इसका ये भी है कि आपको कुछ पता नहीं है टाइम का लिमिटेशन। कभी आप 1 घंटे सोचिएगा तब सॉल्यूशन मिलेगा, कभी आप 2 दिन 2 महीने भी सोचते रह जाइएगा, प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं मिलेगा, वो मैथ्स का सम वैसे ही धरा का धरा रह जाएगा। तो ये सारी कमी है, है ना। इनसाइट थ्योरी की मदद से मान लीजिए अगर कोई सीनियर बच्चा है तो उसको हम दे सकते हैं, वो काफ़ी देर सोचेगा प्रॉब्लम को और तरीका सोचेगा, है ना, तो हो सकता है वो सॉल्व कर ले। तो इनसाइट थ्योरी का मेरिट्स भी है और डीमेरिट्स भी है। यही था इनसाइट थ्योरी। आगे का क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है कि the highest level of cognitive domain is, है ना, ब्लूम टैक्सोनॉमी जो दिया हुआ है ब्लूम का, उसमें कॉग्निटिव डोमेन का हाईएस्ट लेवल किसको बताया गया है? ज्ञानात्मक पक्ष जो है उसका उच्चतम स्तर कौन सा चीज़ है? तो इवेल्युएशन ही होता है, है ना, मूल्यांकन होता है उसका हाईएस्ट लेवल। ब्लूम का पूरा लाइन से जो होता है उसमें हाईएस्ट लेवल इवेल्युएशन का होता है, नॉलेज से स्टार्ट होता है ये। क्वेश्चन नंबर 3 क्या है? Which one is not an important of intellectual development? मतलब इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट के लिए बौद्धिक विकास करना है, बुद्धि का विकास करना है, तो इसमें से कौन सी चीज़ का ज़रूरत नहीं होगा, उसका एलिमेंट नहीं है। क्रिएटिविटी होगा ही, है ना, थिंकिंग भी है, इमेजिनेशन भी है, क्या चीज़ नहीं है? तो टॉलरेंस नहीं है।
Question number 4, Kohler done his famous experiment on. Kohler का एक्सपेरिमेंट किस चीज़ पे था? देखिए कोहलर से लेकर के 3 क्वेश्चन आ गया यहाँ पे। और एक और चीज़ ये, इस question paper को देखने से पहले हमारे ही प्लेलिस्ट में बीएड का इसके पहले का question paper है, यानी कि 2019 में जो एग्ज़ाम हुआ था टीचिंग और लर्निंग का, उसका भी question paper है। अगर आप लोग 2019 के question paper को देखिएगा और ये 2021 के question paper को देखिएगा तो इसमें काफ़ी कुछ मैच मिलेगा, मतलब लगेगा ना कि वही सेम question paper है। इसलिए मैं बोल रही हूँ कि बीएड का एग्ज़ाम देने के लिए प्रीवियस ईयर पेपर तो ज़रूर देख के जाइए, बहुत अच्छा मार्क्स आप लोग स्कोर कर लीजिएगा। ऑब्जेक्टिव तो objective, long question short questions के लिए भी। तो इसका आंसर होगा B chimpanzee. Question number 5 क्या है? Which one does not indicate child's emotion. मतलब इसमें से कौन सा जो है वो चाइल्ड इमोशन को नहीं दिखाता है? प्लीजर, प्रसन्नता, ये तो चाइल्ड का इमोशन है। शौरो, दुख, ये भी दिखाता है, चाइल्ड का इमोशन है। ये एक बच्चे का इमोशन है क्यूरियोसिटी, है ना, तो जिज्ञासा भी है। लेकिन टॉलरेंस जो है, सहनशीलता, ये बच्चे में नहीं होती है, बच्चे में सहनशीलता नहीं होती है, तो ये बच्चे का इमोशन नहीं है। इसका आंसर होगा D tolerance. Question number 6, question number 6 क्या है? Which one of the following indicate child's physical growth. Child के फिजिकल ग्रोथ को इसमें से कौन सा चीज़ दिखाता है? निगेटिव, ये तो चाइल्ड का फिजिकल ग्रोथ को नहीं दिखाएगा। क्वालिटेटिव, चाइल्ड का फिजिकल ग्रोथ देखना है, है ना, हाथ पैर बढ़ रहा है ये देखना है, तो उसमें क्वालिटेटिव कहाँ से हो सकता है? वो क्वालिटी कहाँ दिखा रहा है, गुण कहाँ दिखा रहा है? पॉजिटिव, पॉजिटिव निगेटिव हम कैसे बता सकते हैं? क्वांटिटेटिव हो सकता है, क्वांटिटी में हम लोग देख लेंगे, है ना। मतलब फिजिकल ग्रोथ हम लोग क्या देखते हैं, इतना सेंटीमीटर बढ़ा, इतना सेंटीमीटर बढ़ा, तो एक तरीके से क्वांटिटी में देख रहे हैं ना कितना हो रहा है। क्वेश्चन नंबर 7 क्या है? Which is not a factor of motivation. Motivation का फैक्टर कौन सा है इसमें से? प्राइज है, इंसेंटिव है, है ना। प्राइज देंगे मोटिवेशन होगा, इंसेंटिव देंगे मोटिवेशन होगा, प्रेज करेंगे, बड़ाई करेंगे तो भी मोटिवेशन होगा। तो मोटिवेशन का तो ये तीनों फैक्टर है, लेकिन मोटिवेशन का फैक्टर कौन सा नहीं है? Practice. Question number 8, which is not the focal point of triangular process of teaching. Teaching का ट्रायंगुलर प्रोसेस अगर हम लोग देखते हैं, मतलब कि ट्राइपोलर प्रोसेस देखते हैं, तो इसमें तीन चीज़ होता है, टीचर, प्यूपिल और कंटेंट। कौन सा चीज़ नहीं होता है इसमें? Teaching method. Teaching method इसमें नहीं होगा। टीचिंग एक ट्राइपोलर प्रोसेस है, इसको बोले थे ना, कौन बोले थे मुझे कमेंट करके आप लोग बताइएगा।
Question number 9, the goal of teaching is, मतलब टीचिंग का गोल क्या है? टीचिंग करते हैं हम लोग तो उसका मेन एम क्या है? किसी को इन्फॉर्मेशन देना? बिल्कुल भी नहीं। अगर हम लोग बीएड पढ़ेंगे उसमें पढ़ेंगे कि टीचिंग का एम जो है वो किसी को इन्फॉर्मेशन देना नहीं है। To involve peoples in activities, लोगों को एक्टिविटी में इन्वॉल्व करना, नहीं, ये भी नहीं है। टू इम्पार्ट नॉलेज, नॉलेज देना किसी को, नहीं। टीचिंग का मेन एम है डिजायरेबल चेंज इन बिहेवियर, मतलब किसी के अंदर बिहेवियर में जो चेंज हमको लाना है वो चेंज ला देते हैं, तो यानी कि टीचिंग हो गया। टीचिंग का गोल यही होता है कि किसी के बिहेवियर को चेंज कर देना। अब ये लास्ट क्वेश्चन है इस question paper का, question number 10, Gestaltian emphasis on, मतलब जेस्टाल्ट जो है इनकी भी थ्योरी है, जेस्टाल्ट की भी। जेस्टाल्ट की थ्योरी में वो किस चीज़ पे एम्फेसिस किए हैं, किस चीज़ पे जोर दिए हैं? प्रैक्टिस पे नहीं, अवार्ड पे भी नहीं, इमोशन पे भी नहीं। इनकी थ्योरी को जब हम लोग पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि परसेप्शन पे दिए हैं। मतलब इनकी थ्योरी में ये दिया था कि अगर आपको बहुत सारा पॉइंट्स दिया हुआ है तो आप सबको एज अ होल देखिए, है ना, समूचा मिला करके पूरा को देखिए, इकट्ठा करके देखिए, इकट्ठा करके देखिए तो उसके बाद आपको कुछ पता चलेगा कि कैसा फिगर है, क्या है, जो भी चीज़ है। तो प्रैक्टिस के बारे में भी नहीं बोले हैं, अवार्ड और इमोशन भी नहीं बोले हैं, परसेप्शन बोले हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे हमारा ये वीडियो ख़त्म हो गया। Thank you so much. और हाँ, एक और चीज़, अगर आप लोग को बीएड का कोई भी नोट्स चाहिए, कोई भी क्वेरी हो तो आप लोग अबाउट में देख लीजिए, इस चैनल का हमारा ऑफिशियल ईमेल आईडी दिया हुआ है, उस पर आप अपने क्वेरी को भेज दीजिए कि कौन से क्लास का नोट्स चाहिए, है ना, कौन से सब्जेक्ट का चाहिए, कौन से ईयर का चाहिए, कोई भी चीज़ आपको प्रोवाइड हो जाएगा। और उसके बाद आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपके अगर नीड्स को पूरा कर दिया गया है।